चंदला थाना अंतरगत छपरा निवासी राजेंदर सिंग का बैंक खाता भाटी स्टेट बैंक चंदला में हैं जिसमें साथ लाख बीस हजार रुपे की राशी उनके बिना किसी जानकारी के अग्यात लोगों के द्वारा निकाल ली गई है राजेंदर सिंग वर्तमान में मूलता सियार पियफ के जवान हैं मगान निर्मान के लिए राजेंदर अपने ग्रह ग्राम आये थे जिरके बीते सब्ता है लवकुष नगर में रजिस्ट्री लेखक दीपक गुपता के यहां से रजिस्ट्री होनी थी पिडित के अनुसार रजिस्ट्री लेखक दीपक गुपता के कम्प्यूटर में खाते से समंधिज जानकारी पिडित ने प्रविष्ट की और इसके पश्याद बैंक ऑनलाइन गूगल पेज सर्विस के माध्यम से भी पिडित ने जैसे ही खाते से समंधिज जानकारी मांग पिडित ने चंदला धाना पहुंचकर FIR दर्ज करवाई इस प्रकरण को लेकर जब बात रजिस्ट्री लेखक दीपक गुपता से की गई तो उन्होंने बताए कि उनके द्वारा कंप्यूटर में चानकारी प्रविष्टी जरूर की गई मगर उनके मुबाइल पर OTP ही नह परित नहीं हो सकी प्रोफाइल नेम और उसका पासवार्ड मेरे कुछ नगजी की ज़िवरत थी तो मैंने उसके कंप्यूटर में डाला और उसमें मेरे मुबाइल में OTP नहीं आया सुपवार की बात है और उसके बात मैं अंगले दिन सनिवार को मैं अपने मुबाइल से ट्रांसपर कर रहा हूं रुपए तो ट्रांसपर नहीं हो पा रहा है जिससे मैंने गूगल सिर्फ गूगल पे का कस्टमर केरे का नमन निकाला और उससे मेरी बात ही और उसमें सिर्फ वहां से गूगल पे से वापस फोन आया और मैंने उसमें उसमें बोला गूगल पे आपका लॉक हो गया है और उसको खुलवाने के लिए मैंने पुछ है उसमें मोबाइल में जो मेरा पूरा मुवाइल हेंग कर लिया और मेरे खाते से साथ लाख भी सजार रुपए निकाल लिये गए मैंने अपनी एफ आई यार चंदरा थाने और बैंक से स्टेटमेंट साइबर से छतरपुर में मैंने सिकायद दर्ज की और मैं यही वजाइस करता हूं कि मेरे को मेरे रुपए वापस किये जाएं और इस कारवाई को तुरंत करने का कार किया जाएं क्या बैंक खाता से समंधित जानकारी रिजिश्टी लेखक दीपक गुपता के अलावा आपने मैं अपने दीपक गुपता के पास थी में चेकबुक और प्रफाइल नेम पासवर्ट और दूसरा जो मैं गूगल पे को मेरे को चालू क्योंकि उसने लॉक कर दिया था उसको चालू कराने के लिए जो भी उसने टाकुमेंट मांगा उसमें मैं उसमें क्लिक किया है और उस कि खातों की जानकारी नहीं मिली यह लिता है